तो यार जैसा कि आप सभी को पता है जोसा कॉंसलिंग के कित्ती फी होती है तो देखो अगर आपको ब्रांच अलोट हो जाती है आपने जो चॉइस फिल करके दी ठीक है कांसलिंग में अपलाय करने की कोई फीच नहीं है अप कांसलिंग में अपलाय कर सकते हो आपको अपनी जेइमेंession के जो भी रेजिस्ट्रेशन नमबर है उससे आपको लॉग-इन करना रहेगा पोल्टल पे 12 सिप्टेंबर को उस पे आप अपनी परसनला सकते हो6 दूप से आ लॉट हो जाती जो भी आपने प्रिफरेंसे लिस्ट दी अपनी उसमें से अगर आपको कोई सीट अलॉट हो जाती तो उसके डाइम पे आपको पार्शल एड्मिशन फी पे करनी पड़ती है वो पार्शल एड्मिशन फी किती होती है लास्ट येर तक 35,000 धी जनरल कैंडिडे से जनरल एड़लोएस और इनकी सारी रेस्पेक्टिव पी डबलोएस की ये फीस है आपकी 20,000 इसके अलावा जो भी केंडिडेट बज गए उनकी पार्शल एड्मिशन फीस है 40,000 फॉर आपको पार्शल एड्मिशन फीस देनी पड़ेगी जैसे ही आपको निट प्लस सिस् पार्शल एड्मिशन फी क्या बहिए ये पार्शल एड्मिशन फी एड्मिशन फी यह इस रंदेबल होती है बिलकुल रेपंड़ ओर अगर्शल आपने जो सा काॉंसलिंग के अंदर पार्शल एड्मिशन फी पे करा उसके बाद 50,000 वहाँ पे घैस्टति चाहा र आइड इस हैमिस्टर फीज के लिए क्या भया ये fee refundable होती है बिल्कुल ये fee refundable होती है अगर आपको जो सा counseling में कोई branch मिल जाती है और वो branch से आप seat withdraw करते हो ठीक है अगर आप seat withdraw करते है तो जो सा processing charge करता है 6000 रुपीज का बचीवी फीज आपको refund होती है आपने proper document upload नहीं क्या आपकी documentation में कोई कमी है उस वज़े से अगर ये seat cancel हुई है तो इसका जो सा processing charge करता है सिफ 3000 रुपीज और वो आपको refund कर दिया जाएगा अगर आपकी document disparency की वाज़े seat cancel हुई है तो आपका 40,000 का 37,000 और 20,000 का 17,000 refund कर दिया जाएगा ये साब साब लिगावा है जोसा के business rules के अंदर hope so refund से regarding fees से regarding हर चीज clear हो गई होगी मज़ा आया तो चैनल को subscribe करके वीडियो को like करना ऐसी हर एक important चीज आपको इस चैनल पर जानने को मिलेगी मिलते है अगली वीडियो में तक के लिए have a nice day bye bye take care